पांच राज्यों के विधानसभा के चुनाव लगातार खबरों में हैं और ऐसा लगता है कि खबर देखने वाले लोग जो हमारे जैसा यूट्यूब चैनल देखते हैं, जो अखबार पढ़ते हैं या टीवी चैनलों पर समाचार देखते होंगे, वो शायद राजनीतिक खबरों से परे कम देखना चाहते हैं कुछ और, इसलिए घूम फिर हमको किसी न किसी राजनीतिक खबर पर चर्चा करनी पड़ती है। आज ऐसी ही एक खबर हमारे पास में है। मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार आपके सामने आम आदमी पार्टी और कांग्रेस से जुड़ी हुई एक खबर लेकर आया हूं। वो खबर कितनी सच है, कितनी गलत है, हम देखते हैं अभी आगे। ये खबर आई है न्यूज़ ड्रम नाम की एक वेबसाइट है, उसमें एक बड़े दिलचस्प नाम वाले संवाददाता हैं जिनका नाम है औरंगजेब नक्शबंदी। इन्होंने एक समाचार बनाया है जो इन्होंने पोस्ट किया है वेबसाइट ने, उसमें ये लिखा हुआ है कि इंडिया-गठबंधन के भीतर आम आदमी पार्टी ने ये फैसला लिया है कि वो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी। और आम आदमी पार्टी ने अपने इस फैसले से कांग्रेस लीडरशिप को और इंडिया-गठबंधन के और लोगों को इसकी खबर भी कर दी है। ये समाचार कहता है कि आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने इस बारे में कांग्रेस को बतलाया है और कहा है कि हम भाजपा के खिलाफ वोटों का बंटवारा होने देना नहीं चाहते, भाजपा दुश्मन नंबर 1 है, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। ये बात सही है कि छत्तीसगढ़ में आम आदमी पार्टी के जो तीन बड़े कार्यक्रम हुए, बिलासपुर में, रायपुर में और जगदलपुर में, इनमें अरविंद केजरीवाल कांग्रेस सरकार के खिलाफ, छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार के खिलाफ कुछ भी कहने से बचते रहे। उन्होंने कुछ नहीं कहा। उनका सारा का सारा हमला मोदी के ऊपर था, केंद्र सरकार के ऊपर था, जांच एजेंसियां जो हैं, ईडी है, आईटी है, इनके ऊपर था उनका हमला। इंडिया-गठबंधन के भीतर भी ये बात हो रही है लगातार कि जो विपक्षी गठबंधन की पार्टियां हैं उनके ऊपर मोदी सरकार की ईडी, आईटी इसके हमले हो रहे हैं। खुद एनडीए के नेताओं के ऊपर इनके हमले नहीं होते, उनको ये एजेंसियां निशाने पर नहीं लेती।
हो सकता है कि अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस के बीच में एक तालमेल इस बात को लेके हो, क्योंकि इन दोनों ही पार्टियों के नेता कई प्रदेशों में ईडी और आईटी के निशाने पर हैं, जांच के घेरे में हैं, जेलों में पड़े हुए हैं जगह-जगह, इसलिए भी हो सकता है ये इनको मिल के चलना मजबूरी हो। फिलहाल आपकी जानकारी के लिए मैं बतला दूं कि कई हफ्ते पहले छत्तीसगढ़ की 90 सीटों पर आम आदमी पार्टी ने 10 उम्मीदवारों की एक छोटी सी लिस्ट जारी की थी। उसकी टाइमिंग भी देखिए, बड़ी दिलचस्प टाइमिंग थी उसकी। जिस दिन कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में मुख्यमंत्री bhupesh baghel के बंगले में प्रदेश के दूसरे बड़े नेताओं के साथ बैठकर उम्मीदवारों के नामों की चर्चा कर रहे थे, उस मीटिंग के चलते हुए उसके बीच में उसी वक्त आम आदमी पार्टी ने 10 नामों की ये लिस्ट जारी की थी। हमने पहले भी इन दोनों पार्टियों के संबंधों के बारे में एक अलग स्तर पर बड़े नेताओं के बीच जो बातचीत चल रही है दोनों के बीच में, उसके बारे में एक से ज़्यादा बार आपके सामने हमने यहाँ कहा है। आज की ये जो खबर आ रही है न्यूज़ ड्रम की, ये हमारी उस समय की बातचीत की पुष्टि जैसी करती है ये कि हाँ ऐसी बातचीत चल रही है, हाँ ऐसी बातचीत हो गई है, हाँ आम आदमी पार्टी ने एक कुर्बानी देना तय किया है कांग्रेस के हित में, ऐसा ये समाचार कहता है, मैं नहीं कह रहा हूँ। अब जिस दिन छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की एक सबसे ताकतवर बैठक चल रही थी, उस वक्त आम आदमी पार्टी की लिस्ट आने का एक मतलब, मैं मेरा मतलब ये है, मैं जो मतलब निकालता हूँ वो ये है कि वो पानी में एक पैर डालकर गहराई नाप रही थी कि कांग्रेस की क्या प्रतिक्रिया होती है इसको लेकर। अभी दोनों ही पार्टियां, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी, छत्तीसगढ़ में तो मैं लगातार देख रहा हूं एक दूसरे के खिलाफ कुछ बोलने से बच रहे हैं ये। तो वो लिस्ट आ गई। उस लिस्ट में एक गंभीर बात ये थी कि भूपेश गवर्नमेंट के दो बड़े मंत्रियों के खिलाफ दो जगह से कैंडिडेट थे, एक कवर्धा से मोहम्मद अकबर के खिलाफ और दूसरा कोरबा से जय सिंह के खिलाफ। दोनों ताकतवर मंत्री हैं सरकार में, इनके खिलाफ आम आदमी पार्टी की लिस्ट के नाम थे। एक तीसरा नाम उसमें और था, महत्वपूर्ण था आम आदमी पार्टी के लिए, उसके प्रदेश अध्यक्ष हैं कोमल हुपेंडी, जो कि बस्तर के भानु प्रतापपुर से लड़ रहे हैं चुनाव। अभी मेरी कोमल हुपेंडी से दो मिनट पहले ही बात हुई है, हम उस बात को भी आपको सुनाते हैं अभी कुछ देर में। लेकिन उसके पहले मैं आपको ये बतलाना चाहूँगा कि आम आदमी पार्टी के बारे में ये धारणा है कि अगर वो छत्तीसगढ़ में चुनाव लड़ती है तो वो कांग्रेस के वोटों को ज़्यादा काटेगी, भाजपा के वोटों को बहुत कम छुएगी। जो भाजपा के समर्थक हैं वो आम आदमी पार्टी को नापसंद करते हैं, लेकिन जो लोग कांग्रेस के कट्टर समर्थक नहीं हैं और कांग्रेस से किसी वजह से नाराज़ हैं, लेकिन वो भाजपा में भी नहीं जा सकते हैं, तो ऐसे लोगों का आम आदमी पार्टी में वोट देना ये एक अंदाज आमतौर पर लगाया जाता है। राजनीतिक विश्लेषक जितने हैं उनसे मैं यही बात सुनता हूँ, मेरा खुद का भी ऐसा अंदाज है। तो मैंने इस बारे में, इस खबर की सच्चाई जानने के लिए मैंने जो छत्तीसगढ़ के प्रभारी हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से संजीव झा, ये दिल्ली के आम आदमी पार्टी के विधायक भी हैं, उसके राष्ट्रीय प्रवक्ता भी हैं और छत्तीसगढ़ के प्रभारी भी हैं। आपको ध्यान होगा कुछ महीने पहले हमने संजीव झा को इंटरव्यू भी किया था छत्तीसगढ़ के चुनाव को लेकर और तमाम मुद्दों को लेकर। उनसे मैंने बात करने की कोशिश की, बड़े मुश्किल से कई नंबरों पे कॉल डाइवर्ट होते होते कोई दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, आखिर में जाके उनसे मेरी बात हो पाई। मैंने उनसे पूछा कि क्या आम आदमी पार्टी अपनी लिस्ट को विड्रा कर रही है, अपने कैंडिडेट वापस ले रही है? उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी की लिस्ट ज्यों की त्यों कायम है छत्तीसगढ़ में, बल्कि दो चार दिनों के भीतर हम एक दूसरी लिस्ट भी ले आएंगे यहाँ पर। ये उनका कहना था। वो काफ़ी शोरगुल के बीच थे, इसलिए मैं उनकी कॉल को रिकॉर्ड नहीं कर पाया, काफ़ी आवाज़ थी उनके आसपास। लेकिन उन्होंने साफ-साफ कहा कि ये भाजपा की एक साजिश है आम आदमी पार्टी की साख को, विश्वसनीयता को ख़त्म करने के लिए कि हम अपने उम्मीदवार वापस ले रहे हैं। ऐसा संजीव झा ने औपचारिक बातचीत में मुझको कहा। मैंने उनको कहा था कि मैं आपसे जो पूछ रहा हूँ इसका जवाब मैं छापूंगा अपने अखबार में और हमारे यूट्यूब चैनल पे भी हम उसका इस्तेमाल करेंगे, तो मैं आपको कोट करने जा रहा हूं, तो आप मुझको वैसा ही जवाब दीजिए। तो उन्होंने ये कहा मुझको, अनौपचारिक चर्चा मैं उनसे कर नहीं पाया हूं, लेकिन हमने आम आदमी पार्टी के छत्तीसगढ़ के और कुछ लोगों से अनौपचारिक चर्चा करने की कोशिश की। उन्होंने अपना नाम जाहिर न करने की शर्त पर मुझको कहा कि हाँ, उन्होंने भी ऐसा समाचार सुना है, ऐसा समाचार देखा है, लेकिन अभी पार्टी के राष्ट्रीय नेताओं से उनकी बात नहीं हो पाई है। फिर मैंने कोमल हुपेंडी जी से टेलीफोन पर बात की, उनकी इजाज़त लेकर कॉल रिकॉर्ड की है। हम आपको सुनाते हैं कि कोमल हुपेंडी का क्या कहना है। आ, कोमल हुपेंडी जी, मैं आपकी इजाज़त से आपकी ये कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं जानना चाहता हूँ, एक समाचार अभी आया है कि आम आदमी पार्टी ने छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कांग्रेस के समर्थन में चुनाव न लड़ना तय किया है, तो आपको जानकारी मिली है क्या ऐसी कोई?
अभी मैं अपने विधानसभा क्षेत्र में जो गांव में बैठकें हो रही है, हमारे कैंपेन का काम चल रहा है, उसी पे व्यस्त था, तो मेरे को जानकारी नहीं थी, पर जस्ट अभी सोशल मीडिया के माध्यम से मैंने देखा है।
हाँ।
पर हमारे सीनियर लीडर्स से मेरी बातचीत अभी हुई नहीं इस संबंध में।
हाँ। हाँ।
उनसे बातचीत होने के बाद ही मैं अधिकृत तौर पे कुछ कह पाऊंगा, क्योंकि सोशल मीडिया में बस मैंने देखा है, तो ज़्यादा कुछ कह नहीं पाऊंगा। लेकिन अभी
क्योंकि क्योंकि मैंने मैंने ये देखा है कि जो दोनों तीनों बड़े कार्यक्रम हुए आपकी पार्टी के बिलासपुर, रायपुर और जगदलपुर में, उसमें आम आदमी पार्टी कांग्रेस सरकार की आलोचना से बचते रही है। तो ऐसी कोई संभावना, चर्चा कुछ ऐसी चल रही है क्या कि यहाँ चुनाव न लड़ा जाए?
अभी तक ऐसी कोई चर्चा नहीं है। हमने तो दस कैंडिडेट जारी भी कर दिए हैं और भी बहुत जल्द जारी करने की तैयारी चल रही है। अभी कमोबेश एक सूची तो लगभग तैयार है, जो कि बहुत जल्द जारी जारी करने का है।
अच्छा।
तो क्योंकि ये मैसेज मैं केवल सोशल मीडिया में देखा हूँ तो ऑथेंटिक मैं मान लिया हूँ, पर एक बार जब बातचीत हो पाएगा हमारे सीनियर नेताओं से, उसके बाद ही मैं कुछ कह पाने की स्थिति में रहूँगा।
हाँ हाँ। हाँ। ठीक है, तो आपकी जब बात हो जाए मुझको एक बार फोन कीजिएगा।
निश्चित निश्चित तौर पर सर।
ठीक। कोमल हुपेंडी बहुत ज़्यादा कहने की हालत में नहीं थे, क्योंकि उनकी अपने राष्ट्रीय नेताओं से कोई बात नहीं हुई है। अभी अभी उनको भी ये समाचार पढ़ने मिला है, सोशल मीडिया से जानकारी मिली है उनको। उन्होंने कहा है कि वो राष्ट्रीय नेताओं से बात करके फिर मुझको बतलाएंगे। तो मैं मानकर चल रहा हूँ कि अभी तक उनके पास जानकारी नहीं है। वो भानु प्रतापपुर में अपने चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। ये वही कॉन्स्टिट्यूएंसी है भानु प्रतापपुर की जहां से विधानसभा उपाध्यक्ष मनोज मंडावी विधायक हुआ करते थे। बाद में उनका असामयिक उनका निधन हो गया। फिर बाई इलेक्शन जो हुआ उसमें उनकी पत्नी को वहां से उम्मीदवार बनाया कांग्रेस ने और वो जीत भी गई थी। तो ये वो कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां से कोमल हुपेंडी अभी आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार बने हुए हैं। आगे देखना है क्या होता है। अब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के संबंधों के बारे में एक मिनट में आपको बतलाना चाहूँगा कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी की जो बैठक हैदराबाद में हुई कुछ दिन पहले, उसमें पंजाब और दिल्ली के कांग्रेस नेताओं ने बड़ा जमकर इस बात को कहा कि आम आदमी पार्टी के साथ कोई समझौता नहीं करना चाहिए, राज्यों में कांग्रेस को खत्म करने का काम कर रही है। उनका कहना सही है, दिल्ली और पंजाब दोनों जगह आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस को उजाड़ दिया है, कांग्रेस का सुपड़ा साफ कर दिया है इन दोनों राज्यों में। और एक चीज़ अभी तनाव की एक नई वजह है, पंजाब के कांग्रेस विधायक को नशे के कारोबार के एक पुराने मामले में आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार ने गिरफ्तार किया है। इसको लेकर फिर पंजाब के कांग्रेस अध्यक्ष ने कड़ा विरोध किया है और कहा है कि एक तरफ तो तुम इंडिया-गठबंधन में साथ चलते हो, दूसरी तरफ हमारे विधायक को इस तरह से गिरफ्तार कर रहे हो। तो ये तनातनी जो है इसकी पृष्ठभूमि बनी हुई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस कार्य समिति की हैदराबाद की बैठक में पंजाब और दिल्ली के अपने नेताओं को आश्वस्त किया था कि आम आदमी पार्टी से किसी भी तरह का तालमेल कांग्रेस के राज्य संगठन को भरोसे में लेकर ही किया जाएगा, राज्य संगठनों से बात किए बिना कुछ नहीं किया जाएगा। लेकिन जो खबरें आई थी वहां से, हैदराबाद से, वो इस बात को मना नहीं कर रही थी कि खड़गे ने कहा कि हम कोई बातचीत नहीं करेंगे, कोई गठबंधन नहीं होगा। अब देखना यह है कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में ये पार्टी क्या करती है। अभी औपचारिक रूप से मुझको कहा गया है, जो संजीव झा ने जो कहा है वो मैंने आपको बताया कि कांग्रेस के पक्ष में कोई विड्रा नहीं कर रही है आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार डटे हुए हैं मैदान में। जो बात उन्होंने कही कमोबेश वही बात मुझको कोमल हुपेंडी ने कही कि हमारी दूसरी लिस्ट करीब करीब तैयार है, इतना उन्होंने कहा है मुझको। यही मुझको संजीव झा ने भी कहा। इसका मतलब यह है कि दोनों पार्टियां जो है अपनी अपनी लिस्ट को लेकर आगे बढ़ रही हैं, लेकिन इससे ये मतलब कहीं नहीं निकलता कि अभी से चुनाव के बीच में कोई तालमेल दोनों के बीच न हो सके। राजनीति में ऐसा होते रहता है। राजनीति में जहां पार्टियां किसी व्यापक गठबंधन में एक साथ रहती हैं, वहां चुनावी मैदान में भी थोड़ा लेन देन, थोड़ा खींचतान, एक दूसरे का लिहाज करना, ये चलता है। कई जगह एक दूसरे के खिलाफ फ्रेंडली फाइट भी कही जाती है, वो दूर की बात है, अभी मैं उस पर नहीं आता। तो अभी से लेकर नामांकन तक ऐसे कई नौबत आ सकती हैं, कई ऐसे मोड़ आ सकते हैं कि इन पार्टियों के बीच कोई बात हो जाए, हो सकता है ना हो, और दोनों ही पार्टियां आमने सामने मैदान में डटी रहें। देखना है क्या होता है। आज फिलहाल इतना ही मेरे पास है। हम इंतज़ार करेंगे कि इन दोनों ही पार्टियों के कुछ लोग हमको बतला सकें कि क्या होने जा रहा है। ये हमको मालूम है कि एक ऊंचे स्तर पर, दिल्ली के स्तर पर दोनों पार्टियों के बीच एक प्रारंभिक बातचीत कई हफ्ते पहले से अभी तक चल चुकी है, हो चुकी है। इंडिया नाम के गठबंधन के दूसरे साथी दलों ने भी ये सुझाया है कि इन पांच राज्यों के चुनाव में गठबंधन के जो दल हैं इनको तालमेल बनाकर मिलकर चलना चाहिए। मिलकर चलना क्या हो सकता है? छत्तीसगढ़ में अलग मतलब हो सकता है, राजस्थान में जहां कांग्रेस कमज़ोर हालत में है अलग मतलब हो सकता है, देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। मैं आगे की जानकारी जो मिलेगी उसको लेकर फिर आपके बीच आऊँगा। तब तक अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो सब्सक्रिप्शन नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा। इसमें आपको पसंद आता है तो लाइक की बटन दबाइएगा, टिप्पणी लिखिएगा। और हाँ, अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगाकर चलाइए, उसका बेल्ट बांध कर रखिए। चौपहिए पर चलते हैं तो सीट बेल्ट लगा कर रखिए। इसके बिना हादसे में बड़ा नुकसान होता है, ज़िंदगी जा सकती है। फिर मिलते हैं।